नमस्कार। मैं अनुसंधान और उसके प्रकारों पर प्रकाश डाल रहा हूँ। इस क्रम में, व्याख्यान के इस क्रम में आज मेरे व्याख्यान का विषय है ऐतिहासिक शोध अर्थात ऐतिहासिक शोध पद्धति, जिसे अंग्रेजी में हिस्टोरिकल रिसर्च मेथड कहते हैं। ऐतिहासिक शोध पद्धति गुणात्मक शोध पद्धति है, अर्थात मात्रात्मक तथ्यों से इसका कोई संबंध नहीं है। इसके अंतर्गत जो भी तथ्य संकलित किए जाते हैं वो गुणात्मक तथ्य होते हैं। ऐतिहासिक शोध पद्धति स्वयं में एक महत्वपूर्ण शोध पद्धति है, जिसका उपयोग प्रमुख रूप से सामाजिक विज्ञानों के अंतर्गत अर्थात सामाजिक अनुसंधान के अंतर्गत किया जाता है। हम आज जानेंगे इस पद्धति के बारे में संक्षेप में कुछ बातों को। मुझे उम्मीद है कि ये बातें जो मैं इस व्याख्यान के माध्यम से आपके साथ शेयर करूँगा वो निश्चित रूप से ऐतिहासिक शोध पद्धति के समझने में मददगार सिद्ध होंगी। ऐतिहासिक अनुसंधान में पिछली घटनाओं का अध्ययन, समझ और व्याख्या सम्मिलित होती है। पहली चीज जो याद रखनी है, ध्यान रखनी है ऐतिहासिक शोध पद्धति के बारे में, वो ये कि ऐतिहासिक शोध पद्धति के अंतर्गत पिछली घटनाओं का, पिछली घटनाओं से तात्पर्य है कि घटना का अतीत का, घटना के भूत का अध्ययन किया जाता है और घटना के भूतकाल की समझ विकसित की जाती है कि भूतकाल में उस घटना का स्वरूप क्या था और साथ में भूतकाल से जोड़ करके उस घटना की व्याख्या सम्मिलित होती है। ऐतिहासिक अनुसंधान का उद्देश्य पिछले व्यक्तियों या घटनाओं के बारे में अंतर्दृष्टि या निष्कर्ष तक पहुँचना है। पिछले व्यक्तियों से तात्पर्य है कि वे व्यक्ति जो भूतकाल में थे उनके बारे में अथवा उन घटनाओं के बारे में जो भूतकाल में घटित हुई थी, उनके बारे में अंतर्दृष्टि विकसित करना, उनके बारे में गहराई से सोचना और उनके बारे में निष्कर्ष निकालना कि आखिर वो घटनाएँ क्यों घटित हुई, क्या कारण थे और वर्तमान में उन घटनाओं के क्या परिणाम पड़ रहे हैं या भूतकाल में उन घटनाओं के क्या कारण थे और क्या परिणाम सामने आए। तथ्यात्मक जानकारी को संकलित करने और प्रस्तुत करने की तुलना में ऐतिहासिक शोध अधिक दर्ज करता है। इसके लिए सूचना की व्याख्या भी आवश्यक है। तथ्यात्मक जानकारी को संकलित करने, मेरा तात्पर्य है कि ऐतिहासिक शोध पद्धति के अंतर्गत तथ्यात्मक जानकारियाँ, सूचनाएँ संकलित की जाती हैं और उनकी व्याख्या भी प्रस्तुत की जाती है। ऐतिहासिक अनुसंधान विशेष व्यक्तियों, विशेष सामाजिक मुद्दों, पुराने और नए जो सामाजिक मुद्दे हैं, सामाजिक विषय हैं, उनके बीच संबंधों पर केंद्रित होता है। भूतकाल और वर्तमान दोनों को ही ध्यान में रख करके अध्ययन करना पड़ता है और पुराने जो भी सामाजिक मुद्दे थे, अर्थात अतीत में सामाजिक मुद्दे का क्या स्वरूप था, किस प्रकार वो मुद्दा समाज में प्रचलित था, उसके क्या कारण थे और साथ ही क्या परिणाम उनके सामने आए या अब आ रहे हैं, तो इनके बीच जो संबंध होते हैं, कारण और परिणाम के संबंध के बीच, कारण संबंध, कारण और परिणाम के बीच जो संबंध है, उन संबंधों की व्याख्या की जाती है, उन संबंधों को प्रस्तुत किया जाता है। ऐतिहासिक शोध एक गुणात्मक तकनीक है। जैसे मैंने आपसे कहा कि ये परिमाणात्मक तकनीक नहीं है, ये मात्रात्मक तकनीक नहीं है, अपितु यह शोध की एक गुणात्मक पद्धति है। ऐतिहासिक अनुसंधान तथ्यों की व्याख्या करने और घटनाओं के कारण और वर्तमान घटनाओं में उनके प्रभाव की व्याख्या करने के प्रयास में पिछली घटनाओं के अर्थ का अध्ययन करता है। मैं पुनः इस बात को दोहराऊँगा कि ऐतिहासिक अनुसंधान में पहली बात तो तथ्यों की व्याख्या की जाती है, घटनाओं के कारणों को ज्ञात किया जाता है घटना के भूतकालीन स्वरूप का अध्ययन किया जाता है, उसकी व्याख्या की जाती है और वर्तमान में उन घटनाओं के क्या प्रभाव हैं, उन प्रभावों की व्याख्या करने का प्रयास किया जाता है। निश्चित रूप से ऐतिहासिक अनुसंधान में शोधकर्ता प्राथमिक ऐतिहासिक तथ्य जैसे घटनाओं का प्रत्यक्ष लेखा, अभिलेखीय डेटा, आधिकारिक दस्तावेज़, व्यक्तिगत रिकॉर्ड या प्रत्यक्षदर्शियों के द्वारा बताई गई बातें या रिकॉर्ड पर बहुत अधिक भरोसा किया जाता है। कहने का तात्पर्य है कि ऐतिहासिक शोध पद्धति के अंतर्गत घटनाओं के जो भी प्रत्यक्ष लेखा है, डायरेक्ट रिकॉर्ड है, जिसका संबंध घटना से है, उस से जानकारियाँ प्राप्त की जाती हैं। जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनसे जानकारी प्राप्त की जाती है। जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं उनसे जानकारी प्राप्त की जाती है। यदि व्यक्तिगत रिकॉर्ड है तो उससे जानकारी प्राप्त की जाती है, या कि घटना का जो गवाह था उसने क्या बताया घटना के बारे में, उसके आधार पर जानकारियाँ प्राप्त की जाती हैं, तथ्य प्राप्त किए जाते हैं। ऐतिहासिक शोध पद्धति के अंतर्गत माध्यमिक ऐतिहासिक तथ्य पर कम या अधिक ध्यान दिया जाता है, अर्थात उन लोगों की बातों पर कम ध्यान दिया जाता है जिन लोगों से जानकारी या जो लोग घटना के गवाह नहीं थे। अब हम आगे बात करेंगे कि ऐतिहासिक अनुसंधान डाटा बाहरी आलोचना और आंतरिक आलोचना के अधीन होता है। ऐतिहासिक शोध के दो आयाम हैं, समय और स्थान। अर्थात समय का तात्पर्य है कि भूतकाल से ऐतिहासिक शोध का संबंध होता है। भूतकाल के परिप्रेक्ष्य में ही घटना का अध्ययन किया जाता है और स्थान जिस जगह पर भूतकाल में एक घटना घटित हुई थी उस स्थान को केंद्र मान करके या उन स्थानों को केंद्र मान करके जहाँ घटना घटित हुई थी या जहाँ घटना के परिणाम दिखाई पड़ते हैं।
सरल कालक्रम को ऐतिहासिक अनुसंधान नहीं माना जाता है। क्रोनोलॉजी के बारे में यहाँ हम स्पष्ट कर लें कि जो क्रोनोलॉजी है घटनाओं की, उसे हम ऐतिहासिक अनुसंधान नहीं कह सकते, क्योंकि इसके अंतर्गत घटनाओं के अर्थ की व्याख्या नहीं की जाती है। तो ऐतिहासिक अनुसंधान के अंतर्गत ये ध्यान रखा जाए कि घटनाओं के अर्थ की व्याख्या भी होना आवश्यक है। अब हम ऐतिहासिक शोध के इतिहास की चर्चा करेंगे कि ये कब से स्टार्ट हुआ, कब से इसको स्वीकार किया गया। ऐतिहासिक अनुसंधान पद्धति का एक भी एक अपना इतिहास है। इतिहास और समाजशास्त्र 1950 के दशक में अधिक जुड़े हुए थे। 1950s में हिस्ट्री और सोशियोलॉजी दोनों बहुत जुड़े थे और ऐतिहासिक समाजशास्त्र को 1970 के दशक के दौरान स्वीकार किया गया था। तो तात्पर्य है कि ऐतिहासिक शोध पद्धति निश्चित रूप से ऐतिहासिक समाजशास्त्र के बाद में ही चलन में आई। 1980 के दशक में 1980 के दशक के कुछ प्रमुख ऐतिहासिक समाजशास्त्री जैसे Barrington Moore junior, Charles Tilly और थेडा स्कोपोल थे। इन ऐतिहासिक समाजशास्त्रियों के लिए ऐतिहासिक शोध पद्धति को चलन में लाने का पूरा श्रेय जाता है। ये वो ऐतिहासिक समाजशास्त्री हैं जिन्होंने पहली बार लोगों का ध्यान इस ओर खींचा कि वर्तमान में जो परिणाम देखने को मिल रहे हैं किसी घटना के, निश्चित रूप से यदि हम उस घटना को समझना चाहते हैं तो उसके अतीत, उसके भूत में जाकर के ही उस घटना के कारणों को हम ठीक से समझ सकते हैं कि क्या कारण थे। इन ऐतिहासिक समाजशास्त्रियों ने कार्ल मार्क्स, मैक्स वेबर और दुर्खीम पर अपना काम केंद्रित किया। वेबर ने दुनिया भर में धार्मिक और आर्थिक प्रणालियों की अपनी तुलना के साथ प्रारंभिक ऐतिहासिक अनुसंधान विकसित किया।
वेबर ने चीन और पश्चिमी यूरोप के बीच सांस्कृतिक अंतर का अध्ययन किया। हिंदू धर्म और प्राचीन यहूदी धर्म जैसे धर्मों की तुलना की। तो 1970 से 80 के दशक के बीच में जो ऐतिहासिक समाजशास्त्री थे, निश्चित रूप से कार्ल मार्क्स, वेबर और दुर्खीम ने उनको बहुत प्रभावित किया। उनके कार्यों से प्रेरित होकर के ही अपने इस पद्धति का प्रयोग किया। ऐतिहासिक अनुसंधान के उपयोग के बारे में अगर हम बात करें तो ऐतिहासिक अनुसंधान का उपयोग ऐतिहासिक घटनाओं के रिकॉर्ड और उनके आसपास की गतिविधियों की तुलना करने के लिए किया जाता है। रिकॉर्ड से तात्पर्य है कि अतीत में जो घटनाएँ हुई उनका क्या रिकॉर्ड है और जिस जगह पर घटना घटित हुई उसके आसपास लोगों की क्या गतिविधियाँ थी, घटना ने किस प्रकार प्रभावित किया, क्या कारण थे, इसके लिए किया जाता है। ऐतिहासिक अनुसंधान के ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमिक रूप से व्यवस्थित करने में मदद मिलती है। निश्चित रूप से ऐतिहासिक अनुसंधान बहुत महत्वपूर्ण है और यदि हम ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमिक रूप से व्यवस्थित करना चाहते हैं कि कौन सी घटना पहले हुई, कौन सी उसके बाद में हुई, तो इसके लिए ऐतिहासिक अनुसंधान ही एक मास्टर की है। ऐतिहासिक अनुसंधान से ऐतिहासिक डाटा को संरक्षित करने में मदद मिलती है। ऐतिहासिक अनुसंधान इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये ऐतिहासिक डाटा, हिस्टोरिकल डाटा को संरक्षित करता है। इतिहास निश्चित रूप से महत्वपूर्ण होता है। इतिहास की जानकारी आवश्यक होती है। ऐतिहासिक घटनाओं का रिकॉर्ड रखना आवश्यक होता है। उन घटनाओं को समझना आवश्यक होता है। तो ऐतिहासिक अनुसंधान इस दिशा में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ऐतिहासिक अनुसंधान के जो प्रमुख लाभ हैं उनमें सबसे पहली बात तो वो ये कि जिस प्रकार शोध का जो चलन है, प्राय वो चलन देखने को नहीं मिलता, क्योंकि जो ऐतिहासिक रिकॉर्ड हैं वो शोध के प्रमुख आधार होते हैं और अनुसंधानकर्ता को उस तरह काम नहीं करना पड़ता, उस तरह शोध नहीं करना पड़ता जिस प्रकार से अन्य शोध पद्धतियों के अपनाए जाने पर किया जाता है। ऐतिहासिक अनुसंधान पद्धति के अंतर्गत शोधकर्ता अध्ययन की इकाइयों यानी यूनिट्स ऑफ इंफॉर्मेशन जिनसे सूचनाएँ प्राप्त की जाती हैं, उन सूचनाओं से प्राय बात नहीं करता। ऐतिहासिक डाटा का विश्लेषण वर्तमान और भविष्य की घटनाओं को समझाने में मदद कर सकता है, करता है। तो निश्चित रूप से ऐतिहासिक अनुसंधान बहुत लाभदायक है, एडवांटेजियस है, इसके अपने स्वयं के लाभ हैं, परंतु इसकी अपनी कमियाँ भी हैं। जैसे ऐतिहासिक डाटा अपूर्ण हो सकता है। ऐतिहासिक डाटा जो समय, किसी समय विशेष के अंतर्गत सुरक्षित तरीके से संभाल कर रखा गया था, वो आगे चल करके असुरक्षित हो सकता है, क्योंकि प्राय देखा जाता है कि युद्ध के समय या समय गुजरने के साथ-साथ ऐतिहासिक डाटा नष्ट हो जाता है या नष्ट कर दिया जाता है। तो इस प्रकार से ऐतिहासिक डाटा अपूर्ण और असुरक्षित होता है। अगली कमी इस अनुसंधान पद्धति की यह है कि इस के अंतर्गत जो ऐतिहासिक डाटा है उसमें संबंधित व्यक्तियों का पक्षपात पूर्ण व्यवहार हो सकता है, ऐतिहासिक डाटा पक्षपात से पूर्ण हो सकता है, गलत भी हो सकता है। जैसे कि डायरी, पत्र, डायरी और पत्र निश्चित रूप से ये लिखने वाले व्यक्ति के व्यक्तित्व का प्रतिबिंब होते हैं। प्राय देखा जाता है कि एक डायरी लिखने वाला व्यक्ति कई तथ्यों को जानबूझ के छुपा लेता है। इसी प्रकार पत्र में भी कई बार ये देखा जाता है कि बातें जो लिखी जाती हैं वो वास्तविक नहीं होती, काल्पनिक होती हैं। तो तात्पर्य है कि ऐतिहासिक डाटा पक्षपात से ओतप्रोत हो सकता है। अगली कमी ये कि ऐतिहासिक शोध एक जटिल और व्यापक श्रेणी का शोध है। ये इतना आसान नहीं है, क्योंकि शोध के विषय विषय से तात्पर्य है कि शोध की जो इकाइयाँ हैं कई कारकों से प्रभावित होते हैं जिन पर विचार करने और विश्लेषण करने की आवश्यकता होती है। तो ये एक जटिल और व्यापक श्रेणी का शोध है। इसके अंतर्गत शोधकर्ता ऐतिहासिक डाटा को स्वीकार तो करते हैं, लेकिन ऐतिहासिक डाटा चूँकि गलत हो सकता है, पक्षपातपूर्ण हो सकता है, और इसलिए शोधकर्ताओं से अपेक्षा की जाती है कि उनको उस डाटा को एज it is जिस प्रकार वो है उसको उस रूप में स्वीकार नहीं करना चाहिए, क्योंकि कई डायरियाँ, संस्मरण, प्रतिनिधि और प्रशंसा पत्र लेखक की स्थिति, कद, महत्व को बढ़ाने के लिए लिखे गए हैं और इनमें उन व्यक्तियों की कमियों का जिक्र नहीं होता। और ये संभव कैसे है कि व्यक्ति में केवल अच्छाइयाँ ही हों, चीज़ों में अच्छाइयाँ ही हों? हर चीज़ के, हर व्यक्ति के दो पहलू होते हैं, अच्छाइयाँ बुराइयाँ साथ साथ चलती हैं, लेकिन प्रायः देखा जाता है कि डायरी, संस्मरण और प्रशंसा पत्र आदि में केवल प्रशंसा की जाती है, बुराइयों के लिए कोई स्थान नहीं होता। इसके कारण इसकी प्रामाणिकता और सच्चाई के लिए ऐतिहासिक डाटा की जाँच की जानी चाहिए। तो मेरा ये सुझाव है कि यदि हम ऐतिहासिक शोध पद्धति का प्रयोग कर रहे हैं घटनाओं के अध्ययन के लिए या किसी व्यक्ति का अध्ययन करने के लिए, और यदि हम डायरी, संस्मरण, प्रशंसा पत्र आदि को सूचना का स्रोत मान रहे हैं, तथ्य का स्रोत मान रहे हैं, तो हमें गहराई में जाकर के ये जाँच करनी चाहिए कि क्या जो कुछ लिखा गया है संस्मरणों में, डायरी में, प्रशंसा पत्र में या पत्रों में, वो क्या वास्तव में सही है या सही नहीं है। तो इस पर जाँच की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार से मैंने कोशिश की ऐतिहासिक शोध के बारे में संक्षिप्त परिचय देने की, इसका महत्व बताने की और कुछ सुझाव भी मैंने प्रस्तुत किए। तो मेरा बस यही कहना है कि यदि कोई भी समाज वैज्ञानिक, चाहे वो किसी भी विषय से संबंधित हो, किसी भी सामाजिक विज्ञान संबंधित हो, यदि ऐतिहासिक शोध पद्धति का प्रयोग अनुसंधान हेतु करता है तो उसे तथ्यों को उस रूप में ही स्वीकार नहीं करना है जिस रूप में वो है, अपितु उसे तथ्यों की ठीक से जाँच पड़ताल पुनः कर लेनी चाहिए। और यदि वह आश्वस्त है कि जो तथ्य उसे प्राप्त हो रहे हैं वो बिल्कुल सटीक हैं, सही है, गलत नहीं है, तब तो उनको उसे एज it is स्वीकार करना चाहिए। लेकिन यदि किसी तथ्य में भ्रामकता पाई जाती है, किसी भी प्रकार का भ्रम पाया जाता है, तो उसे उन तथ्यों को एज it is स्वीकार नहीं करना चाहिए।